स्वागत है आपका INDIA की बात में। मैं Abhisar Sharma, मेरे साथ हैं भाषा और मुकुल। और आज जो तीन मुद्दे हम आपके सामने लेकर आए हैं बहुत अहम है। मुद्दा नंबर एक, आरक्षण के मुद्दे पर लगातार घिर रही है BJP सरकार। सहयोगी दल हमलावर, राहुल के दम के आगे किस तरह से बेदम है BJP. मुद्दा नंबर दो, चुनावों का ऐलान, मगर महाराष्ट्र और झारखंड के चुनावों का ऐलान नहीं किया जा रहा। क्या चुनाव आयोग भारतीय जनता पार्टी की राजनीतिक सोच को आगे बढ़ा रही है? और मुद्दा नंबर तीन, महिलाओं के खिलाफ जो अपराध हो रहे हैं उस पर BJP और गोदी मीडिया के दोहरे मापदंड क्यों हैं? मगर शुरुआत हम करना चाहेंगे एक बहुत अहम मुद्दे के साथ जिसकी लगातार चर्चा हो रही है, और वो चर्चा क्या है? आरक्षण का मुद्दा। उच्च पदों पर जो भर्ती हो रही थी, एक विज्ञापन आता है मगर उस पर बवाल शुरू हो जाता है। सहयोगी दल कहते हैं इसमें आरक्षण की अनदेखी की जा रही है। Rahul Gandhi मुद्दा उठाते हैं, अखिलेश यादव मुद्दा उठाते हैं। समानांतर तौर पर इलाहाबाद हाईकोर्ट का फैसला आता है उनहत्तर हजार शिक्षकों की भर्ती को लेकर, और कहा जाता है कि यह आरक्षण की अनदेखी है। यानी कि आरक्षण के मुद्दे पर BJP लगातार घिर रही है। भाजपा को उच्च पदों पर जो भर्ती है नौकरशाही की, उस फैसले को वापस लेना पड़ता है। भाजपा की किरकिरी होती है। क्या इस मुद्दे का पंच बताएँगे मुकुल?
अभिसार, मेरा साफ मानना है कि आरक्षण पर सरकार इसलिए घिर रही है क्योंकि वो कई मुँह से बोलती है। आरएसएस कुछ और बोलता है, BJP कुछ और बोलती है, सरकार कुछ और करती है। यही वजह है कि आरक्षण के मुद्दे पर सरकार घिरती जा रही है और विपक्ष का मजबूत होना इसमें एक अच्छा कदम है, जिसकी वजह से सरकार को अपने कदम पीछे खींचने पड़ते हैं।
भाषा, क्या है इस मुद्दे का पंच?
अभिसार, मेरा साफ मानना है कि lateral entry यानी सीधी भर्ती पर यू टर्न मोदी जी के लिए एक क्लियर मैसेज है और जिस तरह से भारत बंद हुआ उससे भी ये साफ संदेश है कि अब आरक्षण और कॉन्स्टिट्यूशन दोनों BJP और मोदी सरकार के लिए गले की फांस बन चुकी है और यह दरअसल एक गेम चेंजर है। अब इन दोनों चीजों पर हाथ आगे बढ़ाने से पहले हजार बार मोदी सरकार को सोचना होगा, क्योंकि विपक्ष एकजुट है और जनता जमीन पर, सड़कों पर उतरी हुई है। अभिसार, क्या है इस पे आपका पंच?
इस मुद्दे पर मेरा पंच यह है कि भारतीय जनता पार्टी लाख चाहे वो इस बात से इनकार नहीं कर सकती कि उसके अंदर एक बुनियादी आरक्षण विरोधी सोच है। और मैं कैसे कह रहा हूँ ये? मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि आरक्षण को लेकर जो भारत में प्रदर्शन हो रहे हैं, यहाँ पर भाजपा का प्रचार तंत्र ये कह रहा है कि देखिए जिस तरह से बांग्लादेश में आरक्षण को लेकर आग लगी और फिर शेख हसीना अपदस्थ हो गई, वैसे ही भारत में भी साजिश है। जबकि आप जानते हैं कि बांग्लादेश में आरक्षण और भारत के आरक्षण, ये जमीन आसमान का फर्क है दोनों में। यानी कि कहीं ना कहीं आरक्षण को लेकर एक बुनियादी तौर पर विरोध, एक, एक सोच दिखाई देती है। अच्छा, कंफ्यूजन यहाँ पर देखिए भाषा इस पूरे मुद्दे पर पहले जो lateral entry के मुद्दे पर मैं नहीं भूला हूँ जितेंद्र सिंह का वो बयान कि इसमें आरक्षण हो ही नहीं सकता है, ठीक है। फिर मुझे याद है जब lateral entry को लेकर विवाद होता है तो अश्विनी वैष्णव क्या कहते हैं कि हम lateral entry को लेकर यानी उच्च स्तरीय नौकरशाही में भर्ती को लेकर पारदर्शी रवैया अपनाएँगे, ये कांग्रेस की सोच है। और जब <laughs> फैसला पलटते हैं तो कहते हैं वाह क्या मास्टर स्ट्रोक है।
जी।
यानी कि इनको मुँह छुपाते नहीं बन रहा है कि जाए तो जाए कहां, करें तो करें क्या।
मतलब नहीं, पूरी तरह से देखिए कि इसमें इतनी बुरी तरह से फंसे दो दिन के भीतर। आपने अश्विनी वैष्णव की बात की, 18 तारीख को दूसरा स्टेटमेंट देते हैं, 20 तारीख को उनको दूसरा स्टेटमेंट देना पड़ता है।
हम्म।
चित भी मेरी पट भी मेरी वाला खेल खेलने की कोशिश करते हैं, लेकिन नाकाम रहते हैं यहाँ पर।
हम्म।
और यहाँ पर वो बताने की कोशिश करते हैं कि दरअसल lateral entry तो कांग्रेस लाई थी। अरे भाई कांग्रेस लाई थी, तुम क्यों कर रहे थे?
हम्म।
तुमने तो इसे ऑफिशियल योजना में बनाया ना, 2018 में सबके सामने आया कि आप कैसे lateral entry कर रहे हैं। मार्च में चुनाव में जाने से पहले आपने 25
नहीं, और वो lateral entry में जो ऑफिसर्स आ रहे हैं वो किस सोच के थे?
के सोच के थे।
सब भाजपा और आरएसएस के सोच के थे।
हाँ, और सारे आपके कॉर्पोरेट कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट के थे, जिसमें अडानी और अंबानी जी का नाम भी अभी जो 25 भर्तियाँ इन्होंने मार्च में की।
हम्म।
तो आप देखिए कि 63 lateral entry के बाद विपक्ष की यह जीत है अभिसार कि जिस तरह से उसने इसे एजेंडा बनाया कि आ, मोदी जी को लगा कि अरे ये तो हरियाणा और चुनाव हाथ से बाहर निकल जाएँगे।
हम्म।
इसलिए देखिए जितना इन्होंने कदम वापस लेने के बाद बैटिंग क्या की है अश्विनी वैष्णव ने कि मोदी जी आरक्षण, सामाजिक सुरक्षा और वंचितों के लिए काम करने वाले हैं, यानी एक तरह से मसीहा बनाने की कोशिश की, लेकिन जमीन पे तो lateral entry पे जो यू टर्न है, ये एक बहुत बड़ा संदेश है कि आगे ऐसा करना इनके लिए संभव नहीं होगा।
हम्म। हम्म। और, और मुकुल, मेरे ख्याल से Rahul Gandhi को बल इस बात से भी मिलता है कि जब विपक्ष ने इसका विरोध किया था, मैं नहीं भूला हूं किसी त्यागी का बनाया, जनता दल यूनाइटेड या नीतीश कुमार की पार्टी का जो बयान था उसमें यह था कि अगर आप ऐसा करेंगे तो इससे Rahul Gandhi पिछड़ों के मसीहा बन जाएँगे। यहां पर BJP की कमजोर नब्ज पर वार जो है कांग्रेस नहीं कर रही है, जनता दल यूनाइटेड ने इस तरह से उन्हें कहा।
देखिए, जनता दल यूनाइटेड हो या चिराग पासवान हो, उन्हें डर यही है कि वाकई में अगर राहुल या कांग्रेस या इंडिया गठबंधन मजबूत होता है तो उनकी जमीन खिसक जाएगी।
हम्म,
और चाहे वो क्रीमी लेयर का मामला हो, चाहे lateral entry का मामला हो, इन सब में जो है उसमें सरकार को, जैसे मैंने एक जगह कमेंट पढ़ा बड़ा अच्छा कि आपको शौचालय और अपनों को सचिवालय, मतलब ये एक वो है।
हम्म, हम्म।
और वो कह रहे हैं कि कांग्रेस लाई थी तो कांग्रेस की ही सब चीजें आप क्यों लागू करना चाह रहे हैं? और आप एडवाइजरी में ला सकते हैं, पर आप एडमिनिस्ट्रेशन में ला रहे हैं, इस तरह की भी चीजें हैं।
नहीं, और ऐसा भी तो नहीं है ना कि कोई एक्सपर्टीज है, माफ कीजिएगा, कौन से लोग आ रहे हैं?
जी हाँ, ये
जैसे अभी अभी भाषा को
जी।
हाँ
बताया, एक खास सोच के लोग आ रहे हैं जिनमें कोई ऐसा टैलेंट है ये भी नहीं कहा जा सकता।
बिल्कुल। अगर आप मनमोहन सिंह का उदाहरण उसके बरक्स देते हैं तो मनमोहन सिंह का टैलेंट और उनकी जो योग्यता है वो सबके सामने जग
हाँ बिल्कुल।
नहीं, और अभिसार इसमें एक और बहुत जो बुनियादी प्रॉब्लम है कि आप ये मान के चल रहे हैं कि आईएएस जो है, जो
ज़ाहिर है।
हम्म।
इतनी मेहनत से बन रहा है, जा रहा है, एग्ज़ाम दे रहा है, उसके अंदर टैलेंट नहीं है, उसके अंदर सोच नहीं है,
हम्म।
नहीं नहीं दरअसल
तो देश चला कौन रहा है? क्या सिर्फ़ क्या
नहीं, और और आप ऐसे,
नहीं नहीं
सारे आरक्षण?
एक मिनट, आप ऐसी माधवी बुच को सेबी का प्रमुख बनाते हैं जिनका इतना हितों का टकराव दिखाई देता है, उसकी जगह आप किसी आईआरएस या आईएएस पर विश्वास करते तो
जी, क्योंकि पहली
नहीं the, the, the,
बात अलग था।
बार पहली बार हुआ सेबी पे,
दरअसल नहीं दरअसल क्या हुआ कि उन्हें आईएएस पर तो विश्वास है वो भी उनका ही काम कर रहे हैं।
हम्म। हाँ, हाँ।
दरअसल उन्हें अपने लोग लाने हैं और वो आईएएस पीसीएस की परीक्षाएँ पास नहीं कर पा रहे जो पूरे संघ से आ रहे हैं।
हम्म।
अब उन्हें कैसे एडजस्ट करें? तो दरअसल ये भी है ना कि उन्हें उन पर तो विश्वास है पर अपने लोगों को कैसे लाएँ? वो तो पास कर नहीं पा रहे वो परीक्षा।
हम्म।
तो इसलिए ये सारी चीज़ें की जा रही हैं।
क्योंकि देखिए ये उस समय हुआ है अभिसार, आपने आ, सेबी की बात की, पहली बार सेबी की प्रमुख एक नॉन आईएएस नॉन आईआरएस व्यक्ति को बनाया।
हम्म।
सिर्फ़ इतना ही नहीं, यूपीएससी का चेयरपर्सन आप देखिए जिनको रिजाइन करना पड़ा।
हम्म।
तो ये सारा का सारा सिस्टम जिस तरह से कोलैप्स कर रहा है, उसमें ही lateral entry का बहुत इंपॉर्टेंट योगदान है।
हम्म। भाषा भाषा ये ये जो कदम उठाया गया है, क्या सीधे तौर पर कहा जाए ये सब 240 सीटों का कमाल है।
63
आप जो 60 सीटें नीचे आ गए, आप जो बहुमत से 32 सीटें नीचे हैं, ये सब उसका कमाल है।
बिल्कुल, मुझे तो लगता है कि अगर इनको ये अहंकार ना होता, क्योंकि अभी भी उस सिंड्रोम से बाहर नहीं आ पा रहे हैं कि ये अल्पमत की सरकार है, इन्हें बैसाखियों की जरूरत है, और इस बैसाखी में सिर्फ़ एक बैसाखी ने ऑब्जेक्शन किया था।
हम्म, हम्म,
चंद्रबाबू नायडू तो पक्ष में थे lateral entry के, क्योंकि वो तो बाज़ार का एजेंडा लागू ही कर रहे थे। लेकिन ये जो विरोध है, क्योंकि आज की तारीख में और आरएसएस का फीडबैक, आप ध्यान दीजिए कि जो फरीदाबाद में बैठक हुई, राजनाथ सिंह के घर में जो बैठक हुई है आरएसएस के नेताओं के साथ, उसमें ये बताया गया कि भाई आप बहुत दलित विरोधी हो गए हैं, बहुत पिछड़ा विरोधी हो गए हैं, आप नहीं जीत पाएँगे चुनाव।
हम्म, और यही नहीं मुकुल, क्योंकि देखिए हमें ये नहीं भूल सकते कि महाराष्ट्र के चुनाव होने हैं। महाराष्ट्र के लोकसभा चुनावों में आरक्षण, ये जो संविधान बदल देंगे उसकी गूंज उस वक्त भी सुनाई दी थी। अब विधानसभा चुनाव होने हैं, एंटी इनकम्बेंसी का आप सामना कर रहे हैं, ऊपर से आरक्षण विरोधी सोच, तो ये तो सोने पे सुहागा है एक तरह से।
हाँ वही है। बिल्कुल ये सोच इनसे चस्पा हो गई और वो हकीकत भी है। और आप जो 240 वाली बात कह रहे हैं, वाकई में ये यकीन करना होगा, अगर ये पहले की तरह बहुमत में होते तो जैसे एक रात ऐलान करते हैं आठ बजे की नोटबंदी, लॉकडाउन, ये ये सरकार किसी की कहाँ सुनती थी?
हम्म, हम्म,
इसलिए मैं बार बार कहता हूँ कि एक बहुत मज़बूत सरकार देश का भला नहीं करती। एक थोड़ा सहयोगी के साथ एक मजबूत सरकार, विपक्ष का मज़बूत होना ये बहुत ज़रूरी है इस देश में।
बिल्कुल।
यही वजह है कि चाहे वो क्रीमी लेयर के मुद्दे पर बोलना पड़ा मोदी जी को, चाहे वो lateral entry के मुद्दे पर है, इस पर कदम वापस लेने पड़े, वक्फ बोर्ड का जो पूरा बिल है वो जेपीसी को देना पड़ा,
हम्म, उसे जेपीसी में भेजना पड़ा या फिर broadcast bill.
Broadcast bill.
Broadcast bill वापस, ये सारा ये, और ये जब सब जनहित में हो रहा है, ये जन विरोधी ही एक तरह से चीज़ें थी, तो आप समझिए कि 240 लाख के बहुत बड़ा काम किया जनता ने।
हम्म, नहीं, मैं तो ये समझना चाहता हूँ यहाँ पर एक, एक मैं तो ये समझना चाहता हूँ यहाँ कि भाई जन विरोधी क्या था वो, जब आप lateral entry करवा रहे थे ये कहते हुए कि इसमें आरक्षण का प्रावधान नहीं है, या वो कि आपको उस कदम को पीछे लाना पड़ा।
जी।
मगर मैं यहाँ पर भाषा आपसे जानना चाहता हूँ, Rahul Gandhi की यहाँ पर रणनीति जो है, देखिए, लगातार एक अरसे से ये व्यक्ति जातीय जनगणना जातीय जनगणना की बात कर रहा था, जिसकी जितनी प्रतिशत उसकी उतनी भागीदारी की बात कर रहा था। ऊपर से क्या होता है, lateral entry वाला मुद्दा आ जाता है। तो एक तरह से ये मुद्दा Rahul Gandhi के पास आया है और जो बात केसी त्यागी कह रहे हैं कि Rahul Gandhi पिछड़ों के मसीहा बन सकते हैं, एक एक करके ये जो घटनाक्रम हो रहा है, हम उसी की तरफ बढ़ रहे हैं।
देखिए, कल तो मैंने प्रदर्शन देखा दिल्ली और दिल्ली के आसपास जहाँ पर भारत बंद का प्रदर्शन चल रहा था, हर जगह यह मुद्दा ज़रूर उठ रहा था अभिसार की जातिगत जनगणना होनी चाहिए, प्राइवेट सेक्टर में reservation होना चाहिए और एक मत था कि यह सरकार हमसे आरक्षण छीनना चाहती है।
हम्म,
तो ये एक परसेप्शन जो है ज़मीन पर चला गया है कि मोदी और मोदी सरकार आरक्षण विरोधी है और कॉन्स्टिट्यूशन चेंज करने वाले हैं।
हम्म, आरक्षण विरोधी हैं। हम्म,
कितना बड़ा प्रदर्शन था नहीं था वो छोड़िए, और ये Rahul Gandhi की जीत है क्योंकि वह एक ऐसा शख्स है जो भारत जोड़ो यात्रा जब से उसने शुरू की, 2024 से पहले की बात कर रही हूं, दो साल पहले की, आप देखिए कि लगातार वो एक ही ढंग से कॉन्स्टिट्यूशन की बात कर रहा है, वह बात कर रहा है जातिगत जनगणना की, जिसको लेकर मीडिया ने कभी तवज्जो नहीं दी, कभी समझने की कोशिश ही नहीं की कि जातिगत जनगणना मुद्दा क्या है।
हम्म, हम्म, हम्म। नहीं नहीं, तवज्जो दी भी तो उससे देश को बांटने वाला बताया,
जी।
नेगेटिव नेगेटिव कैंपेन।
यानी कि जो आप 24 घंटे जहरीले रेडियो रवांडा सरी के प्रोग्राम्स चलाते हैं, उससे देश नहीं बट रहा है, मगर अगर किसी की हिस्सेदारी की बात की जा रही है तो उसका उससे देश बट रहा है।
जी।
लेकिन अब तो ज़मीन पर चला गया अभिसार, और मुझे लगता है देखिए Rahul Gandhi जो कह रहे हैं, जो एजेंडा सेटिंग है, एजेंडा सेटिंग विपक्ष ही कर रहा है 2024 इस बात की मिसाल है।
और मुकुल, एक और चीज जो समानांतर तौर पर हो रही थी, इत्तेफाकन वो भी घटनाक्रम इसी वक्त आया, वो था इलाहाबाद हाईकोर्ट का फैसला उनहत्तर हजार शिक्षकों की भर्ती को लेकर कि इसमें आरक्षण की अनदेखी की गई। सबसे दिलचस्प बात कि BJP के सहयोगी अनु, अनुप्रिया पटेल कहने लगी, केशव प्रसाद मौर्य जिन्हें स्टूल मंत्री बताते हैं अखिलेश यादव, वो तक बोलने लगे।
जी।
तो भाजपा के लिए बुरी खबर यह कि lateral entry पे किरकिरी हुई और साथ ही साथ उनहत्तर हजार शिक्षकों की भर्ती को लेकर वहाँ पर इलाहाबाद हाईकोर्ट।
जी, वहाँ अखिलेश ने से वहाँ अखिलेश ने भी मुद्दा बनाया और ये जो जो creamy layer quota within quota वाली बात है, इस पर भी सरकार को अपना रुख बहुत स्पष्ट करना होगा और इसके लिए भी, क्योंकि ये जो कल भारत बंद हुआ है उसमें सारे, सारे मुद्दे थे।
हम्म,
ये क्रीमी लेयर का मुद्दा बहुत ही मतलब इसे लोग उद्वेलित हैं कि भाई जो लोग पहुँच रहे हैं उस दरवाजे तक जहाँ वो आरक्षण का लाभ ले सकते हैं, आप उन्हें ही अगर बाहर कर देंगे तो फिर तो वो सारी चीजें खाली हो गई और खाली पे आप जनरल के लोग भरेंगे।
हम्म।
तो ये पूरा का पूरा वो साजिश या पूरा मकसद वो समझ में आ रहा है लोगों को और उस पर वो चाह रहे हैं कि सरकार इस पर ठीक से कदम उठाए।
भाषा में हाँ।
और उनसठ हजार पे मैं खाली ऐड करना चाहूँगी कि आप याद कीजिए Rahul Gandhi की वह तस्वीर जब वो लखनऊ पहुँचे थे और ये भर्ती का मामला चल रहा था, वो राष्ट्रीय नेता के तौर पे पहले नेता थे जिन्होंने इस मुद्दे को उस समय लखनऊ में उठाया था।
अच्छा, एक तरफ Rahul Gandhi हैं जो राष्ट्रीय नेता के तौर पर ये बात रख रहे हैं और समानांतर तौर पर क्षेत्रीय स्तर पर अखिलेश यादव आवाज बने हुए हैं उत्तर प्रदेश में, तेजस्वी यादव बुलंद आवाज कर रहे हैं बिहार में। ये भी मेरे हिसाब से भारतीय जनता पार्टी के लिए एक बहुत ही चिंता का सबब है, क्योंकि राष्ट्रीय स्तर पर राहुल और यूपी और बिहार जो पॉलिटिकली वॉलेटाइल दो स्टेट्स हैं, यहाँ पर ये दो नेता आवाज़ उठा रहे हैं और उसकी गूंज सुनाई दे रही है।
और लगातार ये जो आपने दो नेताओं की बात की, मैं महाराष्ट्र के नेताओं को भी अगर ऐड कर दूँ तो आप देखिएगा कि एक पैन इंडिया फिनोमिना बन रहा है, जिसमें जो ऊपर से मुद्दे हैं उनको क्षेत्रीय क्षेत्रप जो हैं वो किस तरह से मजबूती से लड़ाई करके उतार के, क्योंकि कल जो इंपॉर्टेंट था कि सपा बसपा दोनों उतरे।
हम्म हम्म हम्म
ये पहली बार है इस तरह से कि सपा भी प्रोटेस्ट में है, बसपा भी प्रोटेस्ट में है, भीम आर्मी भी प्रोटेस्ट में है, और वहाँ पर आप देखिए कि महाराष्ट्र में तमाम जो इंडिया गठबंधन के लोग हैं वो प्रोटेस्ट में हैं।
हम्म हम्म
तो ये एक पैन इंडिया फिनोमिना विपक्ष का जो अंदर और बाहर दोनों तरह से Rahul Gandhi को अपने एक लीडर के तौर पर आ, मान रहा है, एलओपी संसद के भीतर और संसद के बाहर भी।
हम्म।
पर मैं एक बात और राहुल की जहाँ तक बात आई है, मुझे लगता है कि राहुल और कांग्रेस को भी कुछ चीजें स्पष्ट करनी होंगी। lateral entry वाला मामला ये तो बिल्कुल साफ था, ये वापस होना ही था, लेकिन जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला है उस पर तमिलनाडु की सरकार उसका फेवर करती है, कर्नाटक भी कहती है, तो उन चीजों पर भी लोगों को समझाना कि क्या इसमें से सही है, कोटा विद इन कोटा सही है, कितना सही है, या क्रीमी लेयर गलत है तो कितनी गलत है, क्यों गलत है। कांग्रेस और राहुल को भी इस पर बहुत स्पष्ट बात करनी होगी।
अच्छा, इसके अलावा मैं जो देख रहा था प्रचार उसको लेकर कि देखो जिस तरह से बांग्लादेश में आरक्षण को लेकर आंदोलन चला, शेख हसीना का तख्ता पलट हो गया, अब वही साजिश भारत में दोहराई जा रही है, इसके पीछे राहुल है, जबकि लोग जानते हैं दोनों में जमीन आसमान का फर्क था। वहाँ शेख हसीना आरक्षण करना चाहती थी उन लोगों के लिए जो बांग्लादेश युद्ध में लड़े थे, उसका विरोध लोग कर रहे थे। यहाँ मुद्दा कुछ और है, यहाँ संविधान को बदलने की बात कर रहे हैं। यहाँ यह स्थिति इसलिए उत्पन्न हुई, वो भाजपा की हरकतों से हुई उत्पन्न, आपके आरक्षण विरोधी नारे, आपके संविधान विरोधी नारे में। तो देखिए क्या इनकी खुराफात है, उन चीजों के आपस में
जी।
जी जी।
और और बुनियादी तौर पर यह बताना कि यह जो विरोध है ये देश विरोधी विरोध है, तो मुझे लगता है यह भी एक बहुत खतरनाक साजिश है, क्योंकि इस तरह का जो नफरती अभियान 24 घंटे कॉर्पोरेट मीडिया, गोदी मीडिया चला रहा है, उससे नीचे और खास तौर से जो डोमिनेंट कास्ट के लोग हैं, जो मध्यवर्गीय लोग हैं, मिडिल क्लास के लोग हैं, उनके दिमाग में ये बैठता जा रहा है कि नहीं ये डिवाइसिव, ये विभाजनकारी नीति है।
जोड़ना जिसका कोई लिंक नहीं है। हम्म। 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 हम्म।
वहाँ पर ये सवाल ही नहीं उठ रहा है कि नहीं ये कॉन्स्टिट्यूशन बदलने की बात है।
हम्म।
और सरकार ने अपनी साख खुद खोई है अभिसार।
हम्म।
विपक्ष तो उस पे पिच करेगा ही करेगा, लेकिन सरकार की जो साख है, मोदी जी की जो साख है और मोदी जी के पीछे जो आरएसएस खड़ी हुई है उसकी जो साख है, वह लगातार एंटी कॉन्स्टिट्यूशनल है, क्योंकि आपके अपने सांसद बोलते रहे हैं कि हमारे को 400 दे दीजिए और हम संविधान बदल देंगे, अयोध्या आप इसीलिए हारे।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म। और मोदी जी ने कभी कभी उन्हें डांट फटकार नहीं लगाई, काउंटर नहीं लगाया, उन्हें कोई नसीहत नहीं दी गई।
काउंटर नहीं किया।
ये लोग लगातार संविधान को बदलने की बात की करते रहे। मैं नहीं बोला हूं, जयराम रमेश ने एक ट्वीट किया था जिसमें उन्होंने योगी आदित्यनाथ के वेबसाइट से निकाला था कि आरक्षण को लेकर आरक्षण विरोध जो विरोध जो इनकी एक सोच है वो सामने है। तो ये चीजें जिसे हम कैसे खारिज कर सकते हैं, ये तो हकीकत है।
वो आरक्षण है, जाति है, ये सारी व्यवस्थाएं वो जाति व्यवस्था बनाए रखना चाहते हैं, आरक्षण खारिज करना चाहते हैं। वो पूरा का पूरा वही सोच है और वही मिडिल क्लास की सोच है, वो इसलिए उसके साथ भी जुड़ा रहता है। जहां हिंदुत्व और ये सब चीजें हैं तो वो एक वोट बैंक वो बनाए रखना चाहता है।
और अब हम रुख करना चाहेंगे अपने दूसरे अहम मुद्दे का। दूसरा अहम मुद्दा क्या है? चुनाव आयोग चुनावों के तारीखों की घोषणा करता है। हरियाणा की घोषणा हो जाती है, मगर उससे दूर कौन रहते हैं? महाराष्ट्र और झारखंड। क्यों? क्योंकि महाराष्ट्र में लड़की बहन योजना के तहत अभी एक और किस्त जारी होनी है। झारखंड के अंदर BJP का एक तजुर्बा चलने वाला है चंपई सोरेन के जरिए, यानी कि वहां पर आदिवासी वोटों को काटा जाए, इसलिए वहां घोषणा ही नहीं की जाती है। मतलब कल्पना से भी विचित्र चल रहा है। क्या ऐसे में चुनाव आयोग पर विश्वास किया जा सकता है? क्या इस मुद्दे का पंच बताएंगी भाषा।
अभिसार, एक बात बिल्कुल साफ है कि चुनाव आयोग किन राज्यों में चुनाव कराने जा रहा है, यहाँ के राज्य के जो पार्टियां हैं उनको पता चल जाता है, लोगों को पता चल जाता है। राम रहीम को छोड़ा जाता है फरलो पे, हरियाणा में अनाउंस हो जाता है कि चुनाव अनाउंस होने वाला है। जम्मू कश्मीर में 198 अफसरों की तब्दीली होती है, रिशफल होता है, वहां के लोगों को पता चल जाता है, पॉलिटिकल पार्टीज को। साख बिल्कुल खत्म है चुनाव आयोग की। और महाराष्ट्र और झारखंड में वे इंतजार कर रहे हैं कि BJP से हरी झंडी कब मिलेगी, वे जब तैयार हो जाएंगे तब चुनाव अनाउंस होगा और इससे शर्मनाक घटनाक्रम और कुछ हो नहीं सकता। अभिसार, क्या है इस पे आपका पंच?
कितनी शर्मनाक बात है ना, गणेश चतुर्थी का इंतजार किया जा रहा है ताकि महाराष्ट्र में लड़की बहन योजना की अगली खेप जारी की जाए। दिलचस्प बात यह है कि राजीव कुमार जो कि सीईसी हैं, वो ये कहते हैं कि भाई हमें जम्मू कश्मीर में सुरक्षा व्यवस्था चाहिए ताकि वहां पर चुनाव हो सके। यानी कि अब भी ये मान रहे हैं आप कि तमाम दावों के बावजूद जम्मू कश्मीर में हालात सामान्य नहीं है और ये भाजपा की राजनीति पर एक करारा तमाशा है। क्या इस मुद्दे का पंच बताएंगे मुकुल?
अभिसार, एक दिन पहले प्रधानमंत्री लाल किले से फिर वही वन नेशन वन इलेक्शन का वकालत करते हैं, उसका राग अलापते हैं और अगले दिन चुनाव आयोग दो राज्यों में चुनाव का अनाउंस करता है, यानी वो बता देता कि हम चार राज्यों में भी एक साथ चुनाव करने की लायक नहीं है। तो इससे क्या पता चलता है? और वही बात जो भाषा ने कही कि वो सुविधा देख रहा है कि भाजपा की सुविधा कब है, वहां चंपई सोरेन सेट हो जाए, महाराष्ट्र में सेट हो जाए मामला, तो वहां फिर चुनाव की घोषणा कर दी जाएगी।
मतलब देखिए, अगर हम सबसे पहले चंपई सोरेन का आपने जिक्र किया यहाँ, तो भाषा चंपई सोरेन को देखिए, एक व्यक्ति आते हैं और अब वो अपनी पार्टी बना रहे हैं, ठीक है? अब खबरें आ रही हैं कि उन्हें प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष तौर पर भाजपा से मदद मिल रही है। और कैसे मदद मिल रही है? कि वो अपना एक आदिवासी वॉइस स्थापित करें, एक आदिवासी आवाज स्थापित करें, ताकि हेमंत सोरेन का वोट बैंक जो है वो बटे।
जी।
क्या गजब की खुराफाती सोच है, और इसलिए चुनाव भी नहीं होंगे झारखंड के।
अच्छा। और देखिए मजेदार बात है कि खुराफाती सोच के अलावा BJP आगे बढ़ भी नहीं पा रही है। झारखंड को डीस्टेबलाइज करने के लिए क्या क्या नहीं किया।
क्या क्या नहीं किया गया।
जनवरी में आप वहां के मुख्यमंत्री को गिरफ्तार करते हैं और उसके बाद जब उनको जमानत मिल जाती तब भी आप सोचते हैं कि अब कैसे डीस्टेबलाइज किया जाए।
हम्म, हम्म,
और ये देखिए कि चंपई सोरेन जब दिल्ली आते हैं, हम तो देख ही सुन रहे थे यहाँ पर, वो पूरे समय इंतजार करते रहे कि शुभेंदु अधिकारी से मिलते हैं, वो जो खबरें बताई जाती हैं सूत्रों के हिसाब से।
हम्म, हम्म,
कोलकाता जाते हैं, शुभेंदु अधिकारी सेट करते हैं कि यहाँ मीटिंग होगी, यहाँ मीटिंग का हरी झंडी नहीं मिलती। क्यों? क्योंकि यहाँ लगता है कि वो बाहर रह के ज्यादा अच्छे से काट सकते हैं, भीतर आएंगे तो काट, क्योंकि भीतर काटने के लिए अर्जुन मुंडा सहित तमाम लोग हैं भारतीय जनता पार्टी के साथ, और वह वहां जाकर मीटिंग करते हैं।
बिल्कुल, हम्म,
अब आप देखिए जो फंडिंग हो रही है आदिवासी वोटों को काटने की और आदिवासी राज्य को जलाने के लिए हेमंत विश्व शर्मा को प्रभारी बनाया जाता है झारखंड का, जो नफरत असम में उगलता है और वही नफरत झारखंड में उगल रहा है।
हम्म, हम्म, हम्म।
ये जो विभाजनकारी रणनीति है भारतीय जनता पार्टी की, यह तो दिल दहलाने वाली है कि कैसे ये लोग साजिशें करते हैं।
अच्छा, और भारतीय जनता पार्टी लगातार फंस रही है, चुनाव आयोग इस राजनीति को आगे भी बढ़ा रहा है। अब आप कहते हो कि साहब हम इसलिए नहीं करा सकते सभी राज्यों में क्योंकि कश्मीर में हालात सामान्य नहीं है, यानी कि ये भाजपा के दावे यहीं पर खोखले साबित हो जाते हैं।
बिल्कुल।
आपने क्या-क्या दावे किए थे कि 370 के बाद ये फलाना ढिमकाना के बाद कश्मीर में हालात सामान्य हैं, आप चुनाव ही नहीं करवा पा रहे हैं। बड़ी-बड़ी बातें करते हैं वन नेशन वन इलेक्शन की, फिर आप
चुनाव नहीं करा पा रहे हैं, लोकसभा चुनाव वो घाटी में लड़ नहीं पा रहे हैं, है ना?
बिल्कुल हाँ बिल्कुल, हम बता दें कि BJP ने लोकसभा का चुनाव घाटी से लड़ा नहीं।
बिल्कुल बिल्कुल। लड़ा नहीं। दूसरा, महाराष्ट्र तो हरियाणा के साथ चुनाव बिल्कुल होना चाहिए था और होता है। वहां भी नवंबर में ये पच्चीस छब्बीस नवंबर के आसपास उसकी विधानसभा का कार्यकाल पूरा हो जाएगा। यानी ये कोई तुक नहीं थी कि उसका चुनाव बाद में घोषित किया जाए अलग से। झारखंड झारखंड भी जनवरी 25 में वहां भी विधानसभा का कार्यकाल पूरा हो रहा है।
हम्म,
यानी ये सब इसी साल होने चाहिए। वो भी दिसंबर में चीजें होंगी तभी तो जनवरी तक उसकी भी प्रक्रिया पूरी होगी। जब ये झारखंड और महाराष्ट्र यानी बिल्कुल तय हो गया, पर हर ये मत समझिए, मुझे लगता है कि वही जो होता है ना कि खुराफात उनकी कामयाब नहीं हो पाती। इससे ये भी है कि विपक्ष को भी अच्छा मौका है कि वो हरियाणा फोकस करे, जम्मू कश्मीर फोकस करे और एक एक करके राज्यों को लड़े, क्योंकि भाई BJP पर तो बहुत बड़ी मशीनरी है। तो मुझे लगता है कि ये इसमें भी धोखा खाएंगे, इसमें भी नुकसान होगा, क्योंकि अब कांग्रेस और इंडिया अलायंस हरियाणा अच्छे से लड़ पाएगी, जम्मू कश्मीर अच्छे से लड़ पाएगी।
हाँ, और रिसोर्सेज भी बहुत ज्यादा है उनके पास। और जानते हैं भाषा उसके बाद हाँ,
और एक चीज मैं एक चीज इसमें ऐड कर दूं कि देखिए झारखंड में इन्होंने रणनीति अपनी बदली, क्योंकि इन्हें लगा कि महाराष्ट्र में जिस तरह से इन्होंने तोड़फाड़ करके सबको अपने में मिला लिया, वह बहुत भारी पड़ रहा है वहां पर।
हम्म।
यहां पर झारखंड में जो BJP के नेता हैं वो बिल्कुल तन के खड़े हो गए कि हम चंपई सोरेन को अंदर नहीं आने देंगे जी, हम हैं
हम्म। ठीक है, मैं मैं यहाँ पर जो मुद्दा उठा रहा हूं वो है चुनाव आयोग की विश्वसनीयता का। इस घटनाक्रम के बाद एक बार फिर सवाल उठ रहे हैं और फिर हमने देखा कि किस तरह से एसोसिएशन ऑफ डेमोक्रेटिक रिफॉर्म्स की रिपोर्ट आई कि भाई जितने वोट डाले गए ईवीएम में और जो वोट गिने गए उसमें जमीन आसमान का फर्क है।
जी,
और आज तक राजीव कुमार ने उसका कोई संतुष्ट करने वाला जवाब नहीं दिया, पुख्ता जवाब नहीं दिया। बार बार इस तरह की रिपोर्ट्स आ रही हैं, कुछ रिपोर्ट्स ये भी कह रही हैं कि भैया 79 सीट्स का झोल हुआ है, जिसके बारे में मैं कुछ नहीं कह सकता, मगर कम से कम वोट जितने डाले गए और जितने काउंट हुए वो तो फर्क दिखाई दे रहा है।
और ये सारे आंकड़े नहीं, और अभिसार ये सारे आंकड़े चुनाव आयोग के वेबसाइट से हैं, मैं ये कह रही हूँ कहीं और से नहीं आए हैं।
विश्वसनीयता लगातार तार तार हो रही है। वेबसाइट से, बिल्कुल। किसी की कल्पना की उड़ान नहीं है वो।
तो इस पे जवाबदेही तो चुनाव आयोग की बनेगी ना। और अगर इसका आकलन करके तमाम लोग ये सामने ला रहे हैं कि BJP को 60 से 70 सीटों का फायदा हुआ, नहीं तो और सोचिए 240 से अगर आप 60 ही सीटें हटा दीजिए तो कहां पहुंचती BJP.
हम्म।
तो ये एक जो माहौल बना है और उसमें जम्मू कश्मीर से जो आवाज उठ रही है अभिसार, वो बहुत सीरियस है, क्योंकि वहां पर दोनों ही जो प्रमुख पार्टियां हैं, पीडीपी और एनसी, उमर अब्दुल्ला और महबूबा मुफ्ती कहती हैं कि चुनाव आयोग पूरी तरह से बायस्ड है।
हम्म। ठीक है।
एक दिन पहले वहां के एलजी मनोज सिन्हा 198 अफसरों को रीशफल करते हैं, 12 घंटे बाद चुनाव अनाउंस होता है।
हम्म। हम्म हम्म।
क्यों ऐसी परमिशन कैसे आपने दे दी? जबकि ये और हरियाणा आप मत भूलिए, नायब सिंह सैनी, चुनाव अनाउंस हो गया फ्राइडे को, सैटरडे को स्कीम अनाउंस करते हैं, कहते हैं हमें पता है भाई चुनाव आयोग मान जाएगा।
हम्म।
ये तो सेटिंग चल रही है खुलेआम।
हम्म। हाँ बिल्कुल। और अब हम रुख करना चाहेंगे अपने तीसरे अहम मुद्दे का। कायदे से इस मुद्दे से मुझे शुरुआत करनी चाहिए, मगर हो क्या रहा है दोस्तों, चूंकि इसका लिंक, इसका रिश्ता औरतों के खिलाफ अपराध को लेकर है, तो इस तरह के कार्यक्रमों को दबाया जा रहा है। अब इस पर मैं बहुत ज्यादा विस्तार से नहीं जाऊंगा। मुद्दा है कि किस तरह से महिलाओं के खिलाफ जो अपराध हो रहे हैं उस पे रूलिंग BJP हो या गोदी मीडिया, उसके दोहरे मापदंड दिखाई दे रहे हैं। आरजी कर मेडिकल कॉलेज में एक इकतीस साल की डॉक्टर के साथ जो होता है, पूरा देश उससे हिल जाता है। मगर हम लगातार देख रहे हैं कि भाजपा शासित प्रदेशों में अपराध सामने उभर कर आ रहे हैं। कहीं किसी नर्स के साथ दुष्कर्म हुआ, कहीं किसी बस के अंदर देहरादून में एक लड़की के साथ गैंगरेप होता है। और सबसे बड़ी बात, उत्तर प्रदेश की खबर है, पुलिस केस ही नहीं दर्ज करती है, लड़की आत्महत्या कर लेती है। बड़ा सवाल ये, इस पर चर्चा क्यों नहीं होती? प्राइम टाइम डिबेट क्यों नहीं होते हैं? महाराष्ट्र के बदलापुर में जो घटनाक्रम होती है, जहां दो मासूमों के साथ दुष्कर्म होता है, और आरजी कर मेडिकल कॉलेज, उन दोनों में फर्क देखिए सोच का, जो अपने आप में कितना शर्मनाक है। क्या है इस मुद्दे का पंच, बताएंगी भाषा।
Abhisar, BJP का जो डबल स्टैंडर्ड है वो बिल्कुल क्लियर हो गया है। बदलापुर, महाराष्ट्र, थाने, वहाँ पर जब प्रोटेस्ट होता है दो बच्चियों के साथ सेक्सुअल असॉल्ट के मामले में, वहाँ का मुख्यमंत्री कहता है कि ये जो विरोध है ये पॉलिटिकली मोटिवेटेड है और एफआईआर होती हैं प्रोटेस्ट करने वालों के खिलाफ। और कोलकाता में देखिए जिस तरह का प्रोटेस्ट है उसको आप पॉलिटिकली मोटिवेटेड ही नहीं कहते, आप तो कुछ नहीं कहते, आप उसको कवर करते हैं लगातार, सिर्फ और सिर्फ वही मुद्दा बनता है। क्यों नहीं अंबेडकर नगर खबर बनता है जहाँ पर एक 21 साल की लड़की के साथ गैंग रेप होता है और योगी जी की सरकार चुप बैठी रहती है। यह डबल स्टैंडर्ड खतरनाक है। अभिसार, क्या है इस पे आपका पंच?
इस मुद्दे पर मेरा पंच है, सीधा सा सवाल है, जिन जिन राज्यों में ऐसी कोई बड़ी घटना होती है, क्या मुख्यमंत्री आदित्यनाथ किसी पीड़िता से मिलने गए? क्या पुष्कर सिंह धामी किसी पीड़िता से मिलने गए? बिल्किस बानो के जब रेपिस्ट को रिहा किया गया था तो उसका तो स्वागत BJP ने किया था। बार बार पेरोल पर एक बलात्कारी राम रहीम को रिहा किया जाता है, उसके दरबार में जाके भाजपा नेता नतमस्तक होते हैं और गोदी मीडिया इसकी चर्चा तक नहीं करता। यह है दोहरे मापदंड, which is so shameful. क्या है इस मुद्दे का पंच, बताएँगे मुकुल।
मेरा भी ये कहना यही है दोहरे मापदंड पर कि जिस देश में रोज 88 बलात्कार होते हैं, एनसीआरबी की रिपोर्ट है 88 बलात्कार होते हैं, वहाँ हमें कुछ ही मुद्दों पर गुस्सा आता है। और वो गुस्सा क्यों आता है? क्योंकि वो गुस्सा बनाया जाता है किसके द्वारा? राजनीतिक दलों द्वारा, सत्ता द्वारा और उसके गोदी मीडिया द्वारा। इसलिए बहुत दोहरा मापदंड है कि हम कुछ मुद्दों पर गुस्सा होते हैं और कुछ पे तमाशा देखते रहते हैं।
इसमें दो राय नहीं है कि आरजीकर मेडिकल कॉलेज में जो हुआ उससे पूरा देश हिला हुआ है। कटघरे में mamata banerjee सरकार है, नो डाउट अबाउट that. उसकी हम सवाल यहाँ पर भाषा करते रहे, मगर देखिए उसके बहाने जिस तरह की खबरें लीक हो रही हैं, सीबीआई नौ दिन हो गए कोई सवाल नहीं कर रहा कि आप कुछ नहीं कह रहे हैं। और सबसे शॉकिंग, मैंने देखा एबीपी न्यूज ने वहाँ की जो एबीपी बांग्ला है, उनकी तरफ से कई अफवाहें जो हैं वो फिर बाद में उन्होंने डिलीट किया।
एबीपी बांग्ला है, जी,
तो ये जो तमाम चीजें आ रही हैं, एक मुद्दा है, गंभीर मुद्दा है, मगर मजाक बनाया जा रहा है उस मुद्दे का अफवाहों के जरिए।
और इस पर आप नहीं, और इस पे आप जो पिच खेल रहे हैं, जो फेक न्यूज चला रहे हैं, वह तो और ज्यादा खतरनाक है, क्योंकि उससे मेन फोकस हट जाता है कि आप एक रेप केस में क्या करेंगे, क्या डिमांड होती है कि जो व्यक्ति दोषी है उसको पकड़ा जाए, उसके खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई हो, तुरंत प्रोसेस हो, पुलिस काम करे, सीबीआई काम करे, यही आप मांग होती है।
हम्म। हम्म।
और एडमिनिस्ट्रेशन शामिल है तो एडमिनिस्ट्रेशन को जिम्मेदार बनाया जाए, उनके लोगों की भी गिरफ्तारी हो।
हम्म।
इसके बाद इसके बाद ये होता है कि बाकी जगहों पर भी ये ना हो।
हम्म।
लेकिन मुझे जो दुख और दर्द होता है अभिसार, कि एक मुद्दे पे तो हमारा दिल दुखता है, लेकिन ठीक उसी समय 8 अगस्त की ये घटना है, आज हम बात कर रहे हैं, आप देखिए इस दौरान जितनी बर्बर घटनाएँ हुई हैं, तुरंत अगले दिन बिहार में मुजफ्फरपुर में एक दलित बच्ची के साथ गैंगरेप होता है, उसके ब्रेस्ट काट दिए जाते हैं, सारी चीजें आती हैं, एक खब, एक खबर, एक चर्चा ने क्यों?
हम्म। हम्म। उसकी कहीं चर्चा ही नहीं है।
Why we should be, क्या उसकी इज्जत इज्जत नहीं, उसका शरीर शरीर नहीं, सिर्फ एक डॉक्टर के मामले में।
हम्म।
और डॉक्टर्स का भी जो प्रोटेस्ट है उसमें आप कहाँ ले जाएंगे?
हम्म।
और मुझे लगता है कि जिस तरह से एक प्रोटेस्ट पर सारा फोकस हो जाता है और जानबूझ के, क्योंकि वहां पर mamata banerjee हैं, बदलापुर पे क्यों नहीं किया?
हम्म।
बदलापुर वो क्या कम हीनियस है?
बिल्कुल।
या कोई भी रेप को हम कैसे मेजर करेंगे?
हाँ।
अंकिता भंडारी क्यों नहीं लोगों ने चलाया कि भाई ये फरलो पे क्यों छूटा?
हम्म।
आसाराम बापू और राम रहीम कैसे बाहर हैं?
हम्म। हम्म।
इस पे क्यों नहीं डिबेट हुई, क्यों नहीं सवाल उठा राजस्थान सरकार से और आ, हरियाणा सरकार से?
और और सबसे बड़ी बात मुकुल, हमने देखा चाहे बिहार में वो मासूम जिसके स्तन काट दिए गए, या फिर उत्तराखंड में जो एक के बाद एक बड़ी घटनाएं सामने उभर कर आ रही हैं, एक एक नर्स के साथ पहले दुष्कर्म और फिर उसकी हत्या कर दी जाती है, इन सभी घटनाओं में हम मुख्यमंत्री का चेहरा नहीं देख रहे हैं। भाजपा शासित मुख्यमंत्री कहीं पर भी पीड़ित से संपर्क साधते हुए नहीं दिखाई देते हैं। हम क्या देखते हैं, इन सभी राज्यों में पीड़िता के चरित्र पर सवाल उठाए जाते हैं। जैसा हमने हाथरस में देखा था, हमने देखा था हाथरस में रातों रात शव जला दिया गया था एक पीड़िता का। हमने हाथरस में देखा था कि किस तरह से प्रशासन उस परिवार को धमका रहा था। वहां वो परिवार सिर्फ यह कह रहा था कि अरे मुझे कम से कम बिटिया को हल्दी तो लगाने दे दो, मैं उसकी शादी नहीं कर पाई, कम से कम हल्दी तो लगा देने दो।
हम्म।
ये तक प्रशासन नहीं, ये है फर्क। और यहां पर कोई जवाबदेही नहीं है, मुख्यमंत्री दर्द भी नहीं जानते।
तो वही तो तो वही डबल स्टैंडर्ड, वही दोहरा मापदंड, वही पाखंड, क्योंकि वहां हमें पश्चिम बंगाल में मुख्यमंत्री का इस्तीफा चाहिए, ये बाकायदा चलाया गया कि राष्ट्रपति शासन लागू होना चाहिए, है ना।
राष्ट्रपति शासन, बिल्कुल
ले, लेकिन उत्तराखंड में चाहे आईएसबीटी पर रेप होता हो, चाहे यूपी में हाथरस की जैसे आपने बात की, यहाँ तो मतलब पीड़िता से मिलने की बात छोड़िए, पीड़िता जो थी मृत उसी को परिवार से नहीं मिलने दिया गया, तो
नहीं। और यही नहीं मुकुल, जो ताजा घटनाक्रम है, लड़की ने सुसाइड कर लिया
सुसाइड कर लिया जी,
जी।
क्योंकि पुलिस केस दर्ज नहीं करना चाहती थी।
पर
कितनी
अंबेडकर नगर,
पर
बेबस होगी।
अंबेडकर नगर बुल, बुलडोजर चलाया,
अंबेडकर नगर की घटना है।
पर यहाँ योगी योगी के इस्तीफे की मांग नहीं होती, वहां धामी के इस्तीफे की मांग होती, वहां नीतीश के इस्तीफे की मांग नहीं होती।
मैं कह रही बुलडोजर चलाया योगी जी ने।
यही हम कह रहे हैं कि इस वजह से क्या होता है कि होता क्या है, इस वजह से कुछ मुद्दे बहुत हाईलाइट हो जाते हैं, कुछ मुद्दे दब जाते हैं, उन्हें भूल जाते हैं लोग, और इसमें न्याय नहीं मिल पाता फिर सभी को। और बलात्कार की घटनाएं लगातार, जो एक बात हो रही है कि सुरक्षा महिलाओं की कैसे हो, वर्क प्लेस पे कैसे सुरक्षा हो, सड़क पे कैसे सुरक्षा हो, रेल में, बस में, वो सारे मुद्दे पीछे चले जाते हैं।
हम्म
एक मुद्दा उठ जाता है, दूसरों को आप भूल जाते हैं।
और
नहीं, और मैं यहां पर एक कहना चाहता हूं, देखिए एक तरफ एक घटना होती है, सरकार कटघरे में हमेशा होगी। निर्भया हुआ था, हम नहीं भूले हैं कि रिकॉर्ड टाइम में दिल्ली पुलिस ने उस मामले को जो है
जी,
जी।
फाइल किया था, उन्होंने उसका सॉल्यूशन किया था। Rahul Gandhi लगातार निर्भया के संपर्क, परिवार से संपर्क में थे, मगर हम सब ने दिल्ली की सरकार को कटघरे में रखा था। शीला दीक्षित जिनके हाथ में पुलिस नहीं थी, कटघरे में रखा था और रखना भी चाहिए।
और हमने दिल्ली
जी।
बड़ा प्र...
दिल्ली शीला ही नहीं, हमने राष्ट्रपति भवन तक पर प्रदर्शन किया था,
बिल्कुल
हाँ।
उसकी ईंटें हिला दी थी।
प्रदर्शन वो हाँ नहीं,
जी।
हम्म।
मैं कुछ और यहां पर कह रहा हूं।
एक तरफ तो यह है कि भाई एक घटना होती है और उस घटना को लेकर सवाल, मगर दूसरी तरफ हम भारतीय जनता पार्टी में एक सोच को देख रहे हैं कि एक मंच पर एक प्रज्वल रेवन्ना खड़ा है और उसके लिए देश के प्रधानमंत्री वोट मांग रहे हैं।
जी। और कभी माफ़ी नहीं मांगते, कभी माफ़ी नहीं मांगते अभिसार,
अभी हाँ, अच्छा, और प्रधानमंत्री को पता था, उनके जो उस जिला के अध्यक्ष ने उन्हें चेतावनी दे दी थी कि इस प्रज्वल रेवन्ना को टिकट मत दीजिएगा। प्रधानमंत्री had knowledge of what Prajwal Revanna did. प्रधानमंत्री जानते हैं 21 दिन के फरलॉ पर एक बलात्कारी को आप रिहा करते हैं और वो एक ताकतवर आदमी है, कोई आउटरीच नहीं
और चुनाव जितवाता
और
है।
नहीं। और कहीं पे भी मुझे लगता है कि ये जो पॉलिटिकल पैट्रोनेज है, यानी आप हाथ रखते हैं बलात्कारियों पर और हत्यारों पर, सेक्सुअल असॉल्ट वाले लोगों पर, बृजभूषण शरण सिंह को एक दिन की गिरफ्तारी नहीं करवा पाता ये मीडिया जो कोलकाता में मांग रहा है इस समय कि mamata banerjee इस्तीफा दें, वो बृजभूषण शरण सिंह के खिलाफ एक कैंपेन नहीं चला पाता अभिसार, जिसके खिलाफ ओलंपिक।
हम्म। वो बृजभूषण शरण सिंह जिनके खिलाफ एक चार्जशीट है, उस चार्जशीट में गवाहियाँ हैं, उस बृजभूषण शरण सिंह के बेटे को आप कैसरगंज में टिकट देते हैं।
जी।
How dare you do that?
तो
आप किस अधिकार से बकवास कर सकते हैं?
क्योंकि इसलिए कर सकते हैं अभिसार, क्योंकि इनका इतिहास ये रहा है, बिल्किस के बलात्कारियों और उसके परिवार के हत्यारों को ये लोग माला पहनाते हैं। तो रेप को जिस तरह से पॉलिटिकल पैट्रोनेज मिलता है, और यहाँ पर ध्यान दीजिए, आप आसाराम बापू की बात कर रहे हैं, मैं राम रहीम की बात कर रही हूँ, किसके साथ यौन शोषण किया? हिंदू बेटियों के साथ किया इन लोगों ने, उनकी हत्याएँ की, वहाँ पर आउटरेज नहीं। ये जो सेलेक्टिव आउटरेज है, दरअसल ये हम औरतों के लिए बहुत खतरनाक है, क्योंकि अगर हम पे, अगर कोई हमारे शरीर पे कोई राजनीति करने को तैयार नहीं होगा, तो मेरे साथ अगर कुछ खराब होता है तो कोई आवाज नहीं उठेगी, मुझे न्याय नहीं मिलेगा।
हम्म। हम्म।
हाथरस की बेटी को आज भी न्याय नहीं मिला, आज भी उसके परिवार वहीं पर है, उसको रीलोकेट नहीं किया गया। किस आतंक के साय में है? अभी हमारे एक दोस्त ने रिपोर्ट की है वहाँ से कि वो वैसे ही आतंक के साय में रह रहे हैं, पूरा केस डेड एंड पे जा रहा है।
हम्म। हम्म।
नहीं, हाथरस एक मिनट में और भी जोड़ दूँ, हाथरस हमने उन्नाव नहीं भूलना चाहिए, जिसमें BJP का विधायक ही दोषी सिद्ध हुआ।
हम्म। बिल्कुल, और वो पार्टी से निकाले नहीं गए थे एक लंबे अरसे तक।
और उसके समर्थन में एक और दूसरा विधायक कहता है कि तीन बच्चों की मां से कोई रेप करता है।
हाँ।
ये सोच है, ये सोच है दरअसल।
हाँ।
और उस विधायक जो जेल में है उससे दूसरे एक सांसद
साक्षी।
हाँ।
साक्षी महाराज मिलने जाते हैं।
हाँ।
इस तरह की सोच है। प्रज्वल रेवन्ना का आपने नाम
नहीं, मैं आपको यहाँ रोक रहा हूँ। यहाँ पर साक्षी महाराज ने, मैं नहीं भूला हूँ कि जब राम रहीम को लेकर फैसला आया था तब साक्षी महाराज का बयान था कि भाई उन दो लड़कियों पर कौन विश्वास करेगा। ये कोर्ट के
जी,
जी,
फैसले के बाद बयान आया है मुकुल।
अब चिन्मयानंद को भी पूरा बचाने की और बाहर करने की कोशिश की जा रही है।
कोशिश नहीं, हरी झंडी दे दी है योगी सरकार ने।
तो तो ये इस तरह की ये सोच जो है, और मैं बार बार ये कह रहा हूं अभिसार भाषा कि इस वजह से क्या होगा कि न्याय की लड़ाई पीछे चली जाएगी, औरतों पर जो हिंसा हो रही है, बलात्कार हो रहे हैं, वो उस पर जो कार्रवाई होनी चाहिए वो सब पीछे चली जाएगी और इस राजनीति में ही समाज हमारा बढ़ जाता है। फिर
अच्छा भाषा, एक और चीज मैंने देखा जब वहाँ प्रदर्शन हो रहे थे तो भाजपा के कुछ चाटुकार डायरेक्टर्स हैं, वो ये कह रहे थे कि भाई रेप को एक हथियार के तौर पर इस्तेमाल किया जा रहा है बंगाल में। मैं ये सवाल पूछना चाहता हूं, जब एक प्रज्वल रेवन्ना वीडियोस बनाता है, बरगलाता है लड़कियों को, क्या वो रेप एज अ वेपन नहीं है जिसके लिए प्रधानमंत्री वोट मांगते हैं? जो एक ताकतवर, एक जो ताकतवर आदमी है राम रहीम, उसे बार बार फरलॉ पर रिहा किया जाता है, जिसको अदालत को दखल देना पड़ता है।
जी।
Is that not using rape as a weapon?
नहीं, रेप एज अ वेपन कौन इस्तेमाल कर रहा है और एज अ पॉलिटिकल वेपन कौन इस्तेमाल कर रहा है, इसके जो तीन बड़े चेहरे हैं उस पर तो BJP सीधे सीधे एक्सपोज खड़ी हुई है अभिसार। और प्रज्वल रेवन्ना,
पूरी फिलॉसफी ही वहीं पर है।
हम्म
प्रज्वल रेवन्ना तो इतना बड़ा मुद्दा होना चाहिए था जिसके बारे में Rahul Gandhi ने कहा कि ऐसा इतिहास में नहीं होगा जो मास रेपिस्ट का एक्यूज होना चाहिए जिसे।
Bilkis Bano, हाँ
और बिल्किस बानो, आप देखिए कि उसे बार बार सुप्रीम कोर्ट आके 2002 की घटना है, कौन यूज कर रहा था वहां पर? BJP के लोग कर रहे थे, ये तो सामने है, सम्मानित किया जाए
सम्मानित किया जा रहा था उनको।
कठुआ में तिरंगा यात्रा निकाली गई, आप समझिए कि कहां तक ये तो वो सोच है, फिलॉसफी जो है ना पूरी।
और हाँ और नहीं बता दीजिए, उस तिरंगा यात्रा में भाजपा
जी
भाजपा का।
के दो मंत्री थे।
बिल्कुल बिल्कुल।
जी।
So I am sorry, BJP has no business to talk about rape being used as a politics, as a weapon, क्योंकि आप लोगों की जो नीति है वो शर्मनाक है। और जब तक ये दोहरे मापदंड रहेंगे, इस मुद्दे पर कोई भी गंभीर जो है इसका समाधान सोचा नहीं जा सकता। INDIA की बात में बस इतना ही। Abhisar Sharma को दीजिए इजाजत। नमस्कार।